नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप TradingView का चार्ट जो है उसके सही तरीके से सेटिंग्स और Indicators आप कैसे लगा सकते हैं कि आपको उसको यूज़ करने में बहुत आसानी हो। और आज ये हम देखेंगे धन की ऑप्शन ट्रेडर की वेब ऐप पे। आ, अगर आपने धन में अकाउंट ओपन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो चलिए शुरू करते हैं हम ऑप्शन ट्रेडर से। तो ये आप देख सकते हैं ये धन की ऑप्शन ट्रेडर ऐप है। तो धन की सभी ऐप्स पे, चाहे वो धन की नॉर्मल ऐप हो चाहे वेब ऐप हो, सब पे आपको TradingView के प्रीमियम charts मिलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे ऑप्शन में या फ्यूचर्स में या स्टॉक में किसी में भी अगर कोई मैं चार्ट देखना चाहता हूँ TradingView का, तो ये जो है ये T V dot Dhan dot C O पे खुलता है। और यहाँ पे आपको ये बहुत सारी सेटिंग्स होती हैं जो आपको पता होनी चाहिए और इनको आप किस तरीके से अपने ट्रेडिंग में अच्छे से यूज़ कर सकते हैं वो आज मैं बात करूँगा। तो सबसे पहले तो आपको पता होगा कि ये जो है यहाँ आप कोई भी कंपनी जो है वो आप यहाँ से ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं। ये टाइम फ्रेम है, ये रेगुलरली आप यूज़ करते होंगे I am sure. और ये कैंडल स्टिक है, किस तरह की कैंडल स्टिक आपको यूज़ करनी है, हैकिन आशी यूज़ करनी है या नॉर्मल कैंडल स्टिक यूज़ करनी है, ये आप जो है रेगुलरली यूज़ करते होंगे। और ये कंपैरिजन अगर आपका इस कंपनी का किसी और कंपनी से कंपैरिजन करना है तो ये भी, और Indicators भी आप लगाते होंगे, जैसे आर एस आई लगाते होंगे, मैकडी लगाते होंगे, बॉलिंजर बैंड लगाते होंगे। तो यहाँ तक तो ये सारी बेसिक चीज़ें हैं, लेकिन ये आपको हर बार जब भी आप शुरू करेंगे नए चार्ट पे करनी पड़ती है। तो इसके लिए दो चीज़ें जो है वो पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक ये है देखिए टेम्पलेट्स, और एक ये है इधर धन लेआउट। ठीक है, मान लीजिए मैं कोई आ, एक कोई लेट्स से मैं बैंक निफ्टी से मैं चार्ट लोड करता हूँ आईसीआईसीआई बैंक का। अब ये चार्ट जो है ये कैसा लोड होना चाहिए बाय डिफ़ॉल्ट। जैसे अभी आप देख सकते हैं कि इस पर एक इंडिकेटर लगा है 200 MA का, ये जो आपको दिख रहा है ये 200 DEMA है, और ये नीचे वॉल्यूम का ये लगा हुआ है। ठीक है, अब इसको आप सेव कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप टेम्पलेट से क्लिक करेंगे और सेव न्यू टेम्पलेट, तो जैसे आप देखते हैं ये 200 EMA करके मैंने सेव किया हुआ है। अभी मान लीजिए ये इस EMA को मैं चेंज करके और 200 की बजाय मैं 100 EMA लगाता हूँ। ठीक है, और मान लीजिए आप यही वाला चार्ट हर बार यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे सेव कर सकते हैं, लेट्स से जो भी आप नाम देना चाहे 100 EMA। ठीक है, और आप चाहें तो सिंबल और इंटरवल, सिंबल जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक और इंटरवल जैसे कि डे। तो अगर आप हमेशा इसको डे में ही लोड करना चाहते हैं तो आप इन दोनों को चेक करें, लेकिन मैं ये चेक नहीं करता हूँ क्योंकि मैं ये सब के लिए यूज़ करता हूँ, इसलिए मैं सीधा सेव पे। तो अभी देखिए ये सारी टेम्पलेट्स जो है वो आपके लिए सेव हो गई हैं। जैसे ये 200 EMA आ गया, ये 100 EMA के साथ आ गया, और ये मेरी पुरानी जो टेम्पलेट है इसका मैंने एक वीडियो बनाया है 3 EMA के साथ में जो है किस तरीके से मैं ट्रेड करता हूँ। तो ये देखिए ये मेरी 3 9 20 50 की तीन जो है वो EMA आ गया। इस तरह से आप कोई भी मान लीजिए एक आप मान लीजिए कि आप इनको नहीं यूज़ करना चाहते और आप इसकी बजाय आप जो है वो बॉलिंजर बैंड आप यूज़ करना चाहते हैं, इसकी बजाय आप आर एस I use करना चाहते हैं, मान लीजिए आप इस तरह से यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है, तो आप इसको भी सेव कर सकते हैं। आप या टेम्पलेट में जाएंगे और सेव टेम्पलेट में जो भी आप नाम देना चाहें, मैं इसको बॉलिंजर आर एस I नाम दे देता हूँ और मैं सिर्फ यही चीज़ें सेव कर रहा हूँ। तो अभी मैं जब भी मैं अपना थ्री एम ए टेम्पलेट देखना चाहूँ तो मैं इमीडिएटली खट से यहाँ देख सकता हूँ कि हाँ मुझे ट्रेड मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। उसी को चेक करने के लिए मैं खट से जो है बॉलिंजर में जाके देख सकता हूँ कि बॉलिंजर बैंड में कहाँ पे पड़ रहा है और आर एस I में कहाँ पे पड़ रहा है। तो इस तरह से आप ये फटाफट जो है ये चेंज कर सकते हैं। पहली तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको पता होना चाहिए, जो जो भी आप यूज़ करते हैं। जैसे मैं आ, कि बॉलिंजर बैंड को आर एस I के साथ में यूज़ करता हूँ, बॉलिंजर बैंड को मैकडी के साथ में मैं यूज़ करता हूँ, थ्री ई एम ए में यूज़ करता हूँ, लॉन्ग टर्म ट्रेंड के लिए मैं two hundred D M A use करता हूँ। तो ये सारे जो है वो मैं सेव करके रखता हूँ और जब भी मुझे ज़रूरत पड़े तो मैं एक क्लिक में, मुझे बार बार यहाँ Indicators में जाके इंडिकेटर हटाने और दोबारा लगाने की ज़रूरत नहीं है। पहली तो ये एक इंपॉर्टेंट setting है जो आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा है धन लेआउट। ये देखिए, आ, इसमें क्या है दोस्तों, जैसे मैं नॉर्मली अगर मुझे कोई ट्रेड लेना है तो मैं चाहता हूं कि पहले मैं एक दिन की कैंडल देखता हूं, उसके बाद फिर मैं पाँच मिनट की कैंडल देखता हूं, ठीक है। तो इस तरह से जो है, जैसे मैं ये इसको हटा देता हूँ, अभी यहाँ से आर एस I को हटा देता हूँ, ठीक है। तो अब ये दोनों कैंडलस्टिक देखने के बाद मैं डिसाइड करता हूँ कि हाँ डे ट्रेंड किस तरफ को है, शॉर्ट टर्म ट्रेंड किस तरफ को है, लॉन्ग टर्म ट्रेंड किस तरफ को है। अगर तीनों एक तरफ को है तो मैं ट्रेड लेता हूँ। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, देखिए ये वाला जो सेक्शन है ये लेआउट सेक्शन है, इसमें आप अपना लेआउट चेंज कर सकते हैं। जैसे ये जो है ये दो सेक्शन बना देता है आपके लिए, इस तरह से तीन सेक्शन बना देता है। तो जितने भी सेक्शन आप जैसे भी बनाना चाहें उस तरह से सेक्शन बना सकते हैं, लेकिन मेरे लिए सबसे फीजिबल होता है कि मैं ये दो सेक्शन बना के रखता हूँ, पहली बात। और दूसरी बात, इसमें मैं दोनों में सिंबल में सेम रखता हूँ। सिंबल सेम का मतलब क्या हुआ, जब भी आप यहाँ से सिंबल चेंज करेंगे दोनों में एक साथ चेंज होगा। क्रॉस हेयर और टाइम भी मैं सेम रखता हूँ कि यहाँ मैं जहाँ भी क्रॉस ओवर मैं लेफ्ट में मूव करूँगा, यहाँ पे आप देखेंगे कि राइट में भी साथ में मूव हो रहा है, राइट में मूव करूँगा तो लेफ्ट में साथ में मूव हो रहा है। तो ये क्रॉस हेयर भी सेम और टाइम भी सेम, ये जो नीचे का टाइम है ये भी मैं सेम रखता हूँ, सिर्फ इंटरवल जो है वो अलग अलग करता हूँ। तो इसमें मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं इंटरवल को एक में जो है वो मैं इंटरवल को ये इसको मैंने सेलेक्ट किया और इंटरवल को मैंने वन डे कर दिया। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे इंटरवल जो है वन डे है और यहाँ पे इंटरवल जो है वो फाइव मिनट है, ठीक है। आप चाहें तो ये टाइम को भी आप अलग कर सकते हैं, तो उससे क्या है आप एक को जो है अकेले को इस तरह से आप मूव कर सकते हैं। तो ये देखिए ये आई सी आई सी आई पाँच मिनट के चार्ट पे चल रहा है, ये आई सी आई सी आई वन डे के चार्ट पे चल रहा है। अब इसको आप सेव कर सकते हैं जिस भी उसमें आप सेव करना चाहें। Let's say मैं इसे सेव कर देता हूँ, ठीक है। अब मैंने ये धन लेआउट में ही सेव कर दिया, ठीक है। और ये जो है ये मेरा डिफ़ॉल्ट लेआउट है। अब मैं किसी भी दूसरे शेयर को, मान लीजिए मैं डेल्टा कॉर्प को स्टार्ट करता हूँ, तो आप देखेंगे कि ये हमेशा उसी फॉर्म में स्टार्ट होगा कि यहाँ पे वन डे का चार्ट है, यहाँ पे फाइव मिनट का चार्ट है। तो मेरे लिए अब ये बहुत ईजी हो गया है करना। अब मेरे को थ्री ए में चेक करना है, ये खट से थ्री ए में आ गया। तो अभी इसमें मेरे जो है वो अलग टेम्पलेट्स हो सकती हैं। जैसे इसके लिए मान लीजिए मैं बॉलिंजर लगा रहा हूँ, तो अभी देखिए लॉन्ग टर्म के लिए मेरा थ्री ए में लग गया, शॉर्ट टर्म के लिए बॉलिंजर लग गया। तो ये टेम्पलेट से और ये लेआउट से, ये लेआउट आप बना के और आप यहाँ पे सेव कर सकते हैं। और अगर आपने कोई पुराना लेआउट बनाया है तो उसे आप लोड भी कर सकते हैं आप सर्च करके, तो सेव और लोड ये आप कर सकते हैं। तो ये जो है ये बेसिक सी चीज़ है जो आपको आप है। और ये जो है ये ध्यान रखिए, ये TradingView के ऐप पे काम करती है। तो ये TradingView का इंटरफेस है जो कि धन प्रोवाइड करता है। ये premium इंटरफेस है, बहुत सारे इसमें premium फीचर हैं। जैसे आप यहाँ कहीं पे भी क्लिक करके आप अपना ट्रेड यहाँ के यहीं चार्ट से ले सकते हैं। बाय the way आपने धन की ऐप डाउनलोड नहीं की है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वो कर लीजिए। बहुत अच्छे फीचर्स हैं, सारे premium फीचर्स जो हैं TradingView के वो आपको यहीं पे मिल जाते हैं। और ये ये टेम्पलेट्स का यूज़ करके और लेआउट्स का यूज़ करके जिस तरह का आपको लेआउट चाहिए वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। और आपकी जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स हैं वो आप यहाँ पे जो है रख सकते हैं कि चार्ट आपका ऑटो सेव होगा, आपको ब्लैक थीम चाहिए या वाइट थीम चाहिए, और बाय डिफ़ॉल्ट ये ओवरनाइट के चार्ट में शुरू होना चाहिए या इंट्राडे के चार्ट में शुरू होना चाहिए, तो ये भी आप सेव कर सकते हैं एक बार। बाकी इस तरह के चार्ट से आपको बड़ी आसानी से ट्रेड आप ले सकते हैं। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा हो तो एक थम्स अप देना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you, bye bye, have a good day.